दोस्तों, स्वागत है आपको हमारा यूट्यूब चैनल दीपक लेक्चरर में। तो आज की इस वीडियो में क्लास ट्वेल्व chemistry का जो आपका एग्जाम हुआ है बिहार बोर्ड का, उसका यहाँ पे Answer key देखने वाले हैं। तो आप लोग यहाँ पे लास्ट तक इस वीडियो को देखिएगा, आपका पूरा Answer key पता चल जाएगा और आप लोग इस वीडियो को आप लोग बता सकते हैं कि आपका कितना गया, आपका कितना एग्जाम में सही हो रहा है। आपका देखिएगा यहाँ पे सेट ए है, आपका कोई भी सेट हो सभी में क्वेश्चन सेम रहता है, उसका नंबरिंग में थोड़ा सा डिफरेंस रहता है, तो आप लोग मिला सकते हैं। तो बढ़ते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिएगा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है घनाकार क्रिस्टल में बेवरेज जालकों की संख्या होती है। तो देखिए जो आपका टोटल बेवरेज जालकों की संख्या होता है वह चौदह होता है, लेकिन घनाकार में पूछ रहा है तो यहाँ पे आपका तीन हो जाएगा। कितना? तीन, यानी यहाँ पे आपका राइट आंसर ए था, यानी ए जिसने चूज किया है उनका सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है सेकंड नंबर, एक अष्टफलक रिक्ति निम्नलिखित में कितने गोलों से घिरी होती है? तो अष्टफलक रिक्ति आपका छह गोलों से घिरी होती है। कितने गोलों से? छह गोलों से, तीन नीचे होता है और तीन उसके ऊपर होता है, यानी यहाँ पे आपका करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, तो आप लोग सही किए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपका थ्री नंबर, थ्री नंबर है निम्नलिखित में किस प्रकार के दोष के कारण क्रिस्टल के घनत्व में कमी होती है? तो यहाँ पे शॉटकी दोष में क्रिस्टल का घनत्व कम हो जाता है। क्या होता है? क्रिस्टल का घनत्व यहाँ पे कम हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। बढ़ते हैं अगले की ओर। अगला क्वेश्चन है फोर नंबर, निम्नलिखित में कौन फेरो चुंबकीय पदार्थ है? तो क्या होता है यहाँ पे आपका हेमेटाइट हो जाएगा, यानी मैग्नेटाइट हो जाएगा। यह लोहा का अयस्क है, क्या फेरो चुंबकीय है, यहाँ पे लौह चुंबकीय है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट था। बढ़ते हैं अगले की ओर। अगला क्वेश्चन है फाइव नंबर, विलयन के अनुसंख्य गुण धर्म का उदाहरण है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे क्वथनांक का उन्नयन, यह क्या है? विलयन के अनुसंख्य गुण धर्म का उदाहरण है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट था, तो आप लोग सही किए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपका सिक्स नंबर के एक केजी में उपस्थित घुलियों के मोलों की संख्या को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे ग्राम है, केजी है, तो हम लोग उसको कहते हैं मोललता। क्या कहते हैं? मोललता। अगर यहाँ पे लीटर होता तो मोलरता होता, यहाँ पे केजी है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मोलरता, यानी मोललता आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सेवन नंबर, वैसा घोल जो एक निश्चित ताप पर संयोजन में बिना किसी प्रकार के परिवर्तन के उबलता है उसे क्या कहते हैं? एजियोट्रोपिक मिश्रण कहते हैं। आप लोग यहाँ पे विलयन चैप्टर में पढ़े होंगे सॉल्यूशन में, तो ऑप्शन नंबर क्या है? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है एट नंबर, निम्नलिखित में किसका हिमांक अवनमन अधिकतम होगा? तो यहाँ पे आपका क्या होता है? पोटेशियम सल्फेट के फोर का जो हिमांक अवनमन है वह क्या होता है? सबसे अधिक होता है, ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है नाइन नंबर, एक फैरेड बराबर होता है कितना? छियानवे हजार पाँच सौ कूलम के बराबर होता है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी आपका यहाँ पे करेक्ट है, सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे आपका टेन नंबर, जब लेड संचयक सेल को चार्ज किया जाता है तो निम्नलिखित में क्या होता है? तो जब हम लोग लेड संचयक जो सेल होता है उसको चार्ज करते हैं, यानी उसको जब हम लोग लाइन में लगाते हैं तो वहाँ पे H two S O four पुनः उत्पन्न हो जाता है, यानी क्या हो जाता है, सल्फ्यूरिक अम्ल पुनः उत्पन्न हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बीस सही था, तो आप लोग सही किए होंगे। देखिए अगला क्वेश्चन, तो यहाँ पे देखिएगा अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका है इलेवन नंबर, निम्नलिखित अभिक्रियाओं के लिए मानक इलेक्ट्रोड विभव का मान 25 डिग्री पर क्या होगा? तो जब आप लोग इसका सॉल्यूशन करिएगा यहाँ पे, यानी दिए गए यहाँ पे देखिए सेल यहाँ पे है, जब इसका सॉल्यूशन करिएगा तो मानव इलेक्ट्रॉन विभव 0.94 वोल्ट आ जाएगा। आप लोग इसको करके देख सकते हैं, यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है ट्वेल्व, हाइड्रोजन ऑक्सीजन सेल निम्नलिखित में किस तरह का सेल है? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, उसको हम लोग कहते हैं ईंधन सेल, फ्यूल सेल। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी आपका यहाँ पे करेक्ट है, सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए थर्टीन, किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर क्या होता है? समय के साथ, टाइम के साथ उसमें डिक्रीज करता है, जैसे जैसे समय घटता है वैसे वैसे क्या होता है, अभिक्रिया करने की दर भी आपका घटते जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी सही था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो आपका है फोर्टीन, निम्नलिखित में कौन प्रथम कोटि की अभिक्रिया नहीं है? तो यहाँ पे कौन नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी वाला आपका यहाँ पे नहीं है। यह क्या प्रथम कोटि आपका रिएक्शन आपका यहाँ पे नहीं है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिएगा अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, रासायनिक अभिक्रिया यहाँ पे जो आपको दिया गया है यह क्या होता है, यह किस प्रकार से घटित होता है, यहाँ पे पूछ रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग यहाँ पे इसका आंसर बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप लोग इसका आंसर अगर ऑप्शन नंबर क्या चूज है, यानी अगर आप लोग इसका ऑप्शन नंबर डी चूज किए हैं तो आपका यहाँ पे सही है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे करेक्ट है, तो आप लोग डी चूज किए हैं तो आपका सही था। देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका है सिक्सटीन, अधिकांश अभिक्रियाओं के लिए ताप गुणांक का मान निम्नलिखित में किसके बीच होता है? तो किसके बीच होता है, एक और दो के बीच में होता है। किसके बीच, एक और दो के बीच क्या होता है, उसकी अभिक्रिया के बीच में रहता है, उसका ताप गुणांक जो मान है कितना होता है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। देखिए अगला क्वेश्चन, तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन है सेवेंटीन, निम्नलिखित में कौन लायोफिलिक कोलाइड नहीं है? तो कौन नहीं है यहाँ पे लायोफिलिक कोलाइड नहीं है पूछ रहा है, ऐसा नहीं कि है तो है, तो यहाँ पे दूध है, गोंद है, खून है, लेकिन यहाँ पे कुहासा आपका लायोफिलिक कोलाइड नहीं है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी क्या है, सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिएगा अगला क्वेश्चन आपका एटीन, कोलाइडी कणों का आकार निम्नलिखित में किसके बीच होता है? तो 10 के पावर 9 से 10 के पावर माइनस ग्यारह के बीच में होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी आपका करेक्ट है, तो आप लोग सही किए होंगे। देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, स्टार्च के जल अपघटन से निम्नलिखित में कौन सा एंजाइम बनता है? तो यहाँ पे डाई स्टेज बनता है, ऑप्शन नंबर डी बनता है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है, आपका सही है, तो आप लोग सही किए होंगे। देखिए अगला क्वेश्चन, तो यहाँ पे देखिएगा अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी, ट्वेंटी नंबर है रासायनिक अधिशोषण की दर। तो रासायनिक अधिशोषण की जो दर है वह क्या होता है, दाब के बढ़ने से, प्रेशर के बढ़ने से क्या होता है, इंक्रीज करता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी आपका सही था, आपका करेक्ट था। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन। अगला नंबर क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, पृथ्वी के परत में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले धातु क्या होता है, आपका एल्युमिनियम। एल्युमिनियम क्या होता है, सबसे ज़्यादा अधिक हमारा जो पृथ्वी है उसमें पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए अगला क्वेश्चन ट्वेंटी टू, सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण निम्नलिखित में किसके द्वारा होता है? तो आप लोग जानते हैं फेन उत्प्लावन विधि द्वारा हम लोग सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण करते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो आपका है आपका ट्वेंटी थ्री। देखिए ट्वेंटी थ्री है, निम्नलिखित में कौन धातु का निष्कर्षण विद्युत विच्छेदन की क्रिया द्वारा नहीं होता है? तो किसका नहीं होता है, तो लोहा का नहीं होता है। लोहा का अलग आपका विधि होता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट है। देखिए अगला नंबर क्वेश्चन ट्वेंटी फोर है, हुप की विधि द्वारा निम्नलिखित में किस धातु का शोधन होता है? तो एल्युमिनियम धातु का शोधन हुप प्रक्रम द्वारा होता है। आप लोग इसको जरूर पढ़े होंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बनकर आता है। बढ़ते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में कौन सबसे कम क्वथनांक वाली गैस है? कौन है? हीलियम। हीलियम का क्वथनांक सबसे कम होता है, तुरंत यह बाष्पशील होने लगता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा आपका है ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में कौन सिर्फ एक ही ऑक्सी अम्ल बनाता है? तो यहाँ पे जो आपका फ्लोरीन है एफ टू है, एक ऑक्सी अम्ल बनाता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए करेक्ट था। देखिए अगला नंबर क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, एस एट में सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए किसके बीच में है, तो यह आपका एक अणु है, क्या है, तो यहाँ पे आपका डी आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, निम्नलिखित में कौन सबसे कम बाष्पशील है? तो सबसे कम बाष्पशील यहाँ पे आपका एच टू है, जल है। क्या है, इसका क्वथनांक सबसे अधिक है, सबसे कम बाष्पशील है, ऑप्शन नंबर डी। देखिए अगला नंबर क्वेश्चन, तो थोड़ा सा मैं बड़ा करता हूँ, तो यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में कौन ऑक्सीकारक एवं अपकारक दोनों की तरह व्यवहार करता है? तो कौन करता है दोस्तों, आप लोग यहाँ पे बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि यहाँ पे ऑक्सीकारक और अपकारक की तरह व्यवहार करता है एसओ टू, कौन करता है, एसओ टू। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे अगर सी चूज किए हैं तो सही है। देखिए अगला, अगला क्वेश्चन है थर्टी, निम्नलिखित में कौन रंगीन होता है? यानी क्या होता है, रंगीन होता है। तो यहाँ पे आपका एनओ टू क्या होता है, रंगीन होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी आपका सही था। अगला क्वेश्चन देखिए आपका थर्टी वन, संक्रमण तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, तो क्या होता है, ऑप्शन नंबर बी, यानी यहाँ पे संक्रमण तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट था, आप लोग पढ़े होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपका थर्टी टू थर्टी टू यहाँ पे कह रहा है निम्नलिखित में किसमें एम एन की ऑक्सीकरण संख्या न्यूनतम है। क्या पूछ रहा है कि एम एन का जो ऑक्सीकरण संख्या है वह क्या है दोस्त, यहाँ पे आपका न्यूनतम है। तो M N S O four यानी यहाँ पे मैग्नीशियम सल्फेट, इसमें जो क्या है ऑक्सीकरण यहाँ पे जो आपका संख्या है वह न्यूनतम है, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो आपका है थर्टी थ्री, निम्नलिखित में कौन कौन एक्टिनाइट है, कौन एक्टिनाइट है, तो टर्बिनियम, यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, आपका सही था आपका टर्बिनियम, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका थर्टी फोर, निम्नलिखित में कौन आयन रंगहीन है, रंगहीन तो यहाँ पे कॉपर यानी सी you plus आपका क्या है, रंगहीन है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है थर्टी फाइव, निम्नलिखित में कौन आयन प्रतिचुंबकीय है, तो प्रतिचुंबकीय यहाँ पे कौन है आप लोग बताइए, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आप लोग चूज किए हैं तो आपका यहाँ पे करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो आपका है थर्टी सिक्स, सभी लिगैंड होते हैं, तो देखिए लिगैंड क्या होता है, भस्म होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही है, यानी सभी जो लिगैंड होता है वह क्या होता है, लेविस भस्म होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो आपका है थर्टी सेवन, निम्नलिखित में कौन अनुचुंबकीय है, क्या पूछ रहा है दोस्त, अनुचुंबकीय, तो यहाँ पे option number C N I C L four minus two यहाँ पे क्या है, अनुचुंबकीय है, यानी पारामैग्नेटिक है, क्या है, पारामैग्नेटिक, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए थर्टी एट, निम्नलिखित में कौन जैव अणु का एमजी का एक प्रमुख घटक है, तो क्या होता है, क्लोरोफिल में आपका एमजी मैग्नीशियम पाया जाता है, सारे लोग जानते हैं, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। देखिए अगला नंबर क्वेश्चन है थर्टी नाइन, वह जटिल आयन जिसमें केंद्रीय धातु परमाणु में डी इलेक्ट्रॉन नहीं है वह यहाँ पे कौन सा है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, एम एन ओ फोर का माइनस यह, इसमें क्या है आपका डी इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए चूज किए हैं तो सही है। अगला क्वेश्चन देखिए आपका फोर्टी, फोर्टी का आ रहा है कौन कथन गलत है, यानी इनमें से कौन जो कथन है वह गलत है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए वाला गलत है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका क्या है यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है, सही आपका आंसर है। देखिएगा अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ पे है फोर्टी वन, निम्नलिखित में किस यौगिक का उपयोग अग्निशामक में, अग्निशामक में हम लोग carbon tetrachloride C L C L four का प्रयोग करते हैं, क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, तो आप लोग इसको जरूर पढ़े होंगे। अगला क्वेश्चन है फोर्टी टू, मोनोहैलोजन व्युत्पन्न एल्कोहलिक केओच के साथ अभिक्रिया कर क्या देता है, तो जो मोनो व्युत्पन्न एल्कोहलिक केओच के साथ अभिक्रिया करके एल्कीन देता है, क्या एल्कीन, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पे करेक्ट है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, वह अभिकर्मक जिसका उपयोग ब्यूटेन वन ऑल से वन ब्रोमोब्यूटेन बनाने में होता है वह क्या है, पी यानी क्या हो जाएगा? P B R three. Option number यहाँ पे डी चूज किए हैं तो आपका एकदम करेक्ट है, आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। अगला देखिए फोर्टी फोर, निम्नलिखित में कौन यौगिक बनता है जब, कौन सा यौगिक बनता है? तो यहाँ पे आप लोग बताइए बेंजीन हेक्साक्लोराइड बनता है, बेंजीन हेक्साक्लोराइड। ऑप्शन नंबर यहाँ पे अगर डी चूज किए हैं तो आपका यहाँ पे सही है, बेंजीन हेक्साक्लोराइड यहाँ पे बनता है। तो आप लोग इसको इंपॉर्टेंट मान कर लीजिए। अब तो आपका एग्जाम हो गया तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही था। देखिए अगला क्वेश्चन है फोर्टी फाइव, निम्नलिखित में कौन आयोडोफॉर्म परीक्षण देता है? कौन देता है दोस्त? तो आप लोग यहाँ बताइए आयोडोफॉर्म जो परीक्षण है वह तीन डिग्री आपका एल्कोहल देता था। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? एल्डिहाइड भलुक देता था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी अगर चूज किए हैं तो आपका यहाँ पे सही था। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो आपका है फोर्टी सिक्स, निम्नलिखित में किसमें बड़े पैमाने पर मेथिल एल्कोहल बनाया जाता है? तो पाइलोलिक अम्ल से बनाया जाता है, यानी जो आपका क्या होता है, जो आपका उद्योग होता है उसमें अगर आपको मेथिल एल्कोहल बनाना है तो यहाँ पे बनाया जाता है ऑप्शन नंबर ए। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। देखते हैं अगला क्वेश्चन फोर्टी सेवन, निम्नलिखित में कौन क्रियाशील मूलक एल्कोहल में उपस्थित रहता है? तो OH रहता है, कौन नहीं जानता है, टेंथ से ही पढ़ते आ रहे हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए आपका फोर्टी एट, तो देखिएगा फोर्टी एट, फोर्टी एट है, निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक अम्लीय है? सबसे अधिक अम्लीय यहाँ पे आपका एम क्लोरोफिनॉल। एम क्लोरोफिनॉल क्यों होता है? क्योंकि इसमें क्या होता है दोस्त, यहाँ पे आपका क्या होता है, आप लोग यहाँ पर बताइएगा, आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है फोर्टी नाइन, प्राइमरी एल्कोहल उत्प्रेरक निर्जलीय से क्या बनाता है? तो क्या बनाता है आप लोग यहाँ पे बताइए। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी हो जाएगा, आपका एल्डिहाइड बनता है। क्या बनता है? एल्डिहाइड। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी, जब एसिटिलीन को तनु H two S O four H E S O four की उपस्थिति में प्रवाहित किया जाता है तब यौगिक बनता है। क्या बनता है? एसीटोन। क्या बनता है? एसीटोन यहाँ पे बनता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका करेक्ट है। क्या है? बी आपका यहाँ पे करेक्ट है, एसीटोन का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन देखिए फिफ्टी वन, अभिक्रिया जो आपको यहाँ पे दिया गया है कौन सा अभिक्रिया है? तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका अभिक्रिया है वह आपका क्या है? रोजेनमुंड अभिक्रिया है, रोजेनमुंड। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, रोजेनमुंड अभिक्रिया था। अगला क्वेश्चन देखिए फिफ्टी टू, फिफ्टी टू है, निम्नलिखित में कौन एंडोल संघनन नहीं देता है? तो मेथेनल, मेथेनल एंडोल संघनन आपका नहीं देता है, इसके अलावा सब देता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही था। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी थ्री, जब फॉर्मल्डिहाइड की अभिक्रिया अमोनिया से कराई जाती है तो निम्नलिखित में कौन सा यौगिक बनता है? तो आप लोग यहाँ पे फिफ्टी थ्री का राइट आंसर दीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे आपका फिफ्टी थ्री का राइट आंसर बी हो जाएगा, हेक्सामिथिलीन ट्रेटामीन बनता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे करेक्ट है। देखिए अगला क्वेश्चन है फिफ्टी फोर, निम्नलिखित में कौन ईस्टर है? तो ईस्टर यहाँ पे सी डबल ओ आर होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी तो करेक्ट था, सभी लोग सही किए होंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव, निम्नलिखित में किसके द्वारा फॉर्मिक अम्ल एवं फॉर्मल्डिहाइड में अंतर ज्ञात किया जाता है? तो आप लोग यहाँ बताइए। तो यहाँ पे हम लोग फेहलिक का घोल यानी फेहलिक जो घोल होता है उसके द्वारा करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही था। देखिए अगला नंबर क्वेश्चन है 56, अभिक्रिया जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कौन सा अभिक्रिया था? तो हंस डिक्कर अभिक्रिया है। क्या? हंस डिक्कर अभिक्रिया है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही था। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका 57, पायरोलिगियर अम्ल में रहता है तो क्या रहता है? 10% आपका एसिटिक अम्ल रहता है, एसिटिक एसिड रहता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी आपका करेक्ट था। अगला क्वेश्चन देखिए आपका 58, यहाँ पे जो आपको दिया गया है क्या है? आपका टर्सरी एमीन है। देखिए यहाँ पे एक है, दो है, तीन है, कितना है? टर्सरी यानी तीन है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपका सही था। देखिए अगला क्वेश्चन है 59, जलीय घोल में निम्नलिखित में सबसे सबल, सबसे क्या है, सबसे सबल, सबसे स्ट्रॉन्ग आपका बेस कौन सा है? तो आपका दो डिग्री एमीन होता है, यानी आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपका यहाँ पे करेक्ट था। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। देखिए अगला नंबर क्वेश्चन है sixty, C three H nine N अणु के द्वारा निम्नलिखित में किसे व्यक्त किया जाता है? तो देखिए फिर से वह टर्सरी एमीन आ गया, क्या आ गया? टर्सरी एमीन, तीन डिग्री एमीन आ गया। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही था। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी वन, निम्नलिखित में किसको अवकृत करने से सेकेंडरी एमीन प्राप्त होता है? तो यहाँ पे सेकेंडरी एमीन अगर आपको प्राप्त करना है तो हम लोग किस प्रकार से प्राप्त करते हैं? कार्बिल एमीन के द्वारा हम लोग यहाँ पे सेकेंडरी एमीन टू डिग्री हम लोग यहाँ पे एमीन प्राप्त करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका सिक्सटी टू, गन्ने के चीनी के जल अपघटन से निम्नलिखित में क्या बनता है? तो यहाँ पे ग्लूकोज और फ्रुक्टोज दोनों बनता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पे करेक्ट है, तो आप लोग इसको सही किए होंगे। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री, एंजाइम है। तो एंजाइम क्या है? एंजाइम आपका एक प्रोटीन होता है, यानी सारे एंजाइम क्या है? प्रोटीन है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो आपका सिक्सटी फोर विटामिन है। विटामिन क्या होता है? एक्स कार्बिक अम्ल होता है, एक्स कार्बिक एसिड होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट है। देखते हैं अगला क्वेश्चन सिक्सटी फाइव, निम्नलिखित में किसमें कोबाल्ट उपस्थित रहता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में आपका कोबाल्ट उपस्थित रहता है, जिससे आपका जो क्या होता है, आपका जो कैंसर होता है उसका इलाज होता है। तो ऑप्शन नंबर डी सही था। अगला क्वेश्चन है आपका सिक्सटी सिक्स, निम्नलिखित में कौन योगशील बहुलक है? तो नाइलॉन सिक्स सिक्स आपका योगशील बहुलक है। ऑप्शन नंबर क्या है दोस्त? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए आपका सिक्सटी सेवन, यहाँ पे आपका C F two C F two निम्नलिखित में किसका एकलक है? तो यह किसका है आप लोग यहाँ पे बताइए। तो यहाँ पे आपका सिक्सटी सेवन का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? आपका टेफ्लॉन, टेफ्लॉन का एकलक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट था। अगला क्वेश्चन देखिए आपका सिक्सटी एट, क्लोरोक्विन है एक, क्लोरोक्विन क्या है? मलेरिया के रूप में इसका एंटी मलेरियल यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। यह क्या है? दवाई का नाम है। अगला देखिए सिक्सटी नाइन, निम्नलिखित में कौन ब्रांड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक नहीं है। तो यहाँ पे आप लोग बताइए कौन नहीं है, तो टेट्रासाइक्लिन। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए आपका यहाँ पे करेक्ट है। देखिए आपका लास्ट क्वेश्चन, तो लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे है सेवेंटी, निम्नलिखित में कौन, यानी निम्नलिखित में कौन गैमेक्सिन है, गैमेक्सिन है। तो यहाँ पे आपका सेवेंटी यानी जो आपका लास्ट नंबर क्वेश्चन है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, benzene hexachloride, benzene hexachloride यहाँ पे आपका सही है। तो आप लोग, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना सही होता है और आपका एग्जाम कैसा गया। तो देखिए आपका यहाँ पे सेवेंटीन क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप लोग इस चैनल पर बने रहते हैं तो आपको यहाँ पे इंग्लिश हिंदी सारे सब्जेक्ट का Answer key करा दिया जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।